हेलो दोस्तों नमस्ते सास्त्रीकाल आदाब आपका स्वागत एक नई वीडियो में तो अभी लबक सुबह के साड़े नौ बज रहे हैं और यहां पर आप दे सकते हो नीरज जी पेंग्या जसन पीद बैठे हैं चूले पर और आज वो बनाने जा रहे हैं आलू की चांट क्य अगर मिल पाती है तो चलिए देखते हैं कैसे बनती है और आपको भी दिखाते हैं तो जसन पीद को बहुत जादा भूंग लग रही है तो पिंकस नहीं यहां पर आभी आलू फोड के दिये दिये चमश्य और इसमें थोड़ा सा कालर नमक डाल दिया यह खाएगी क्योंकि इसको भूग बहुत जादा लग रही है पहले सी तो खालो ठीक है भर जाएगा है तौनों लोग खालो तुम अब यहां पर आप देशकते हो नीरे जी तर्कनी बट रही है हरे धनिया की तो इसी से हमारी जो चांट है देशी वो बनेगी और बहुत ज़्यादा बैसा तो सुआप लगती है लिकित आभी हमारी मजबूरी है अभी खाना नहीं बनेगा आज सब्दी है नहीं तो इसी से सब्सक्राइब की जरूबत होगी थोड़ी सी हिंग रह गई है कि यह भी खतम होने वाली है लाल मिर्चे है तो यह भी थोड़ी है यह डाल दी जाएगी तो यहां पर यह लो मिच देदी मैंने जीरा देदू जीरा आगे हमारा हमारी चटनी बटी ने रचने वह इसमें दी जाएगी तो दोस्तों हो सकेगा तो इससे रूटी सिकभा लेंगे और उससे पेट भर जाएगा तो अभी थोड़ देर के लिए इसको अकने दिया जाएगा और उसके बाद ही आलू दिये अच्छा लग रहा या ग्रेवी कि अच्छी लग रही है तो अभी दोस्तों यहां पर आप दे सकते हमारा मसाला भूंज गया है अब इसमें आलू दिये जाएंगे देख लो साबिती आलू दिये जाएंगे फोड़े जाएंगे नहीं क्योंकि इसी की चाट बनती है अच्छी है कि सब्जी थे नहीं तो यहीं इससे बुझार करना आज है अगया पेड़ घर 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 खाए बहुत जाए प्यादा लगें आप इसे अपने घर पर बना सकते हैं पहुत जादा स्वाद लगते हैं खासकर सरदी में ज्जत अच्छी लगते हैं तो अम्मीद करते आपको वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगी लाइक कर दें अगर हमारी चैनल पर आप नहीं है तो मिलता है किसी दूसरी दीच